शुकरवार को महिला थाने में एक लवजीहाद का मामला सामने आया है पलिस ने आरोपी यूवक के खिलाफ प्रकरंदर्च किया है आरोपी ने नाम बदल कर महिला को शादी का जहांसा दिया और उसका शारिरिक शोशंग करता रहा असलिए सामने आने पर महिला ने पलिस को शिकायत की और जैन के मुरी नगर निवासी एक महिला की पहचान 2018 में नागदा निवासी विकास बागरिया से हुई थी पहचान के बाद दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे विकास ने इस दोरान शादी का जहासा दे कर कई बार महिला का शारिरिक शोशन भी किया दो दिन पहले विकास बाथू में था उसके पर से उसका फोटो यूप ड्राइविंग लासेंस मिला जिसमें विकास का नाम वसिम अकरम निवासी बर्नगर लिखा था इस पर उसे संदे हुआ तो उसने विकास से सचाई पूछी पिडिजा ने बताया कि पहले तो वह आनका नहीं करता रहा लेकिन बाद में उसने सच बता दिया एडिशनल एस पी अमरेने सीह ने बताया कि जाच की जा रही है और उपी के खिलाव दुशकरम का प्रक्रिंट दर्च किया है पलिस ने बताया कि महिला की शादी साल 2004 में हुई थी उसे दो बच्चे भी हैं पती के साथ विवाद होने के बाद वह उससे अलग हो गई थी उसके बाद से ही वह मुरी नगर में किराय के मकान में रहने लगी जहां पर उसकी पडोस में रहने वाली एक यूवती ने उसकी मुलाकात नागदा के विकास बागले नाम के एक यूवक से कराई तब से लेकर विकास खुद की असली पहचान छीपा कर उसका शूशन करता रहा पीड़ीदा ने पुरस को बताया कि वसीम ने उसे हमेशा धूखे में रखा जब भी वह उस पर शादी का दबाब बनाती तो वह टाल देता वसीम ने महिला को तसलिक देने के लिए मंगल सूत्र बनवा कर लाया और उसे पहना दिया वह करी बार महिला के साथ मंदिर में भी जा चुका था लेकिन वह खुद को नास्तिक बता कर कभी पी अंदर नहीं गया मुझे विकास नाम करके मिला था एक जया नाम करके लेड़ी से जो मेरे घर के सामने किराज से रहती थी उन्होंने मुझे कुछ मदद के लिए उससे मिलवाया था कि ये विकास हैं मुले आपकी मदद करेंगे तो वो रिलेशन में पीछे पढ़के रिलेशन में जूड़ गया और रिलेशन में जूड़ के हिंदू नाम ही बताया उसने मुझे कि मेरा नाम विकास है राजबु समाज से हूं गया और अपना नाम भी गलत बताया और रहवास भी नागदा का बताया और मुझे अभी दो महीने पहले मुझे पता चला कि वो मुमेडेन है और उसका नाम बसीम है और अपना नाम बदल के मेरे संग में साधी का जहांसा दे के मेरा सुर्शन कर रहा था मैं थाने पर आई हूँ मैं को इसके खिलाब कंप्लेंड दर्श करवानी है क्योंकि उसने मेरे साथ में बहुत बहुत गलत गटनाई की है और उसकी वज़द से मैं ने दिमा की हालत प्तिक हुए है